हेलो बच्चों, वेलकम टू ASPIRE ACADEMY। कैसे हैं आप सब? चलिए आज सॉल्यूशन चैप्टर का जो हम लोग देखे हैं उस पर कुछ PYQ हम लोग देख लेते हैं, previous year question देख लेते हैं, ठीक है ना। जो आपके कंपटीशन में NEET और JEE के कंपटीशन में जो पूछा हुआ सवाल है उसको हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। इससे आपको काफ़ी मदद होगा, न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे तब। आपको पता है कि कंपटीशन में सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल ही पूछा जाता है, तो आपको हर हाल में न्यूमेरिकल बनाना होगा, ठीक है। तो आइए देखते हैं, पहला सवाल है आज का। पहला सवाल यह है कि how many grams of the concentrated nitric acid solution should use to prepare ढाई सौ M L of two M H N O three. कह रहा है कि नाइट्रिक एसिड कितना हम लोग यूज करेंगे जिससे ढाई सौ मिलीलीटर वाटर में या कोई भी सॉल्वेंट में, कोई भी सॉल्वेंट में हम लोगों का मोलरिटी जो होगा वो दो मोल मिल जाएगा, दो मोलरिटी मिल जाएगा, ठीक है। उसके लिए हम लोगों को अमाउंट ऑफ सॉल्यूट यूज करना है। ध्यान रखना उसमें भी क्या बोला है कि जो कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड है वो सत्तर परसेंट ही, कितना परसेंट है, सेवेंटी परसेंट ही है। समझ में आया ना बात? तो देखो इसको हम लोग बनाएंगे कैसे। सबसे पहले हम लोग निकाल लेते हैं वेट ऑफ सॉल्यूट। तो देखो मोलरिटी का जो फॉर्मूला होता है वो याद रखो, मोलरिटी का तो कैपिटल एम बराबर क्या होता है, W one by M one into thousand by V, thousand, thousand by V, ठीक है। अब इसमें देखो मोलारिटी कितना दिया हुआ, टू, तो टू इज इक्वल टू हमको निकालना है डब्ल्यू वन, तो डब्ल्यू वन, उसके बाद M of H N O three nitric acid का निकालना, ठीक है, M of, M of H N O three, तो कितना हो जाएगा, हाइड्रोजन का एक होता है, नाइट्रोजन का फोर्टीन, तो फोर्टीन और प्लस एक ऑक्सीजन का कितना सोलह होता है, तो तीन के लिए कितना हो जाएगा फोर्टी एट, सबको ऐड कर लेंगे तो कितना आ जाएगा सिक्सटी थ्री। तो यहाँ देखो two is equal to W one हमको यही निकालना है, तो सिक्सटी थ्री इंटू थाउजेंड और डिवाइडेड बाई वॉल्यूम कितना दिया हुआ है तो टू हंड्रेड फिफ्टी मिलीलीटर। देखो इससे ये कैंसिल हो जाएगा फोर टाइम्स में, ठीक है ना। अब ये दो से ये दो कैंसिल हो जाएगा, इक्वलिटी में दोनों तरफ ऊपर ऊपर नीचे नीचे कैंसिल हो जाता है। देखो तो फाइनल मेरा डब्ल्यू वन बराबर कितना आ जाएगा सिक्सटी थ्री, अब बाई में आ जाएगा टू। तो ये मेरा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट है, लेकिन ध्यान रखना कितना परसेंट यूटिलाइज हो रहा है, तो वो सेवेंटी परसेंट यूटिलाइज हो रहा है। तो अब इसके लिए हम लोग निकाल लेंगे, क्या हो जाएगा अमाउंट ऑफ सॉल्यूट या मास लिखो, मास ज्यादा बेहतर रहेगा।
मास, मास ऑफ सॉल्यूट, और इसका कितना परसेंट खत्म हो रहा है याद रखना सेवेंटी परसेंट, तो सेवेंटी बाई हंड्रेड। और इसका टोटल जो मास आया है इस सॉल्यूशन में वो कितना है उसको देख लो, वो है सिक्सटी थ्री अपॉन टू। तो क्या हो जाएगा सिक्सटी थ्री अपॉन टू, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, सात से सात से सात से ये कैंसिल हो जाएगा नाइन टाइम्स में, ठीक। अब देखो, और दो से ये कैंसिल हो जाएगा फाइव टाइम्स में। अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो कितना हो गया फोर्टी फाइव ग्राम। मतलब इस सॉल्यूशन को बनाने के लिए हमको 45 ग्राम कंसंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड चाहिए 70% के लिए। तो इसका आंसर नंबर इसका बी हो जाएगा, ठीक है ना, समझ गए, सिंपल सा सवाल था। दूसरा क्वेश्चन देखो, इसका दूसरा क्वेश्चन कर रहा है 2.5 millilitre of one M one M N A solution is mixed another. मतलब एक सॉल्यूशन पहले से बना के रखा हुआ और फिर दूसरा सॉल्यूशन बना लेगा, उसको मिलाएगा। जैसे देखो थ्री लीटर है और उसका मोलारिटी कितना जीरो पॉइंट फाइव, ठीक, और उसको मिला दे रहा, तब कर रहा जो मिला देंगे तो उसका सॉल्यूशन क्या होगा, उसका मोलारिटी क्या होगा, रिजल्टिंग मोलारिटी क्या होगा। तो देखो इसके लिए यूज करना एक फॉर्मूला, फॉर्मूला होता है मोलारिटी मिक्सचर, मोलारिटी मिक्सचर बराबर M one V one plus M two V two divided by V one plus V two. बात समझ में आया, V one plus V two, total moles by total volume, ठीक। अब देखो प्रॉब्लम में क्या दिया हुआ है, वी वन दिया हुआ टू पॉइंट फाइव और एम वन कितना दिया हुआ है वन, तो क्या हो जाएगा एम वन के लिए वन इंटू वॉल्यूम है टू पॉइंट फाइव, और फिर प्लस कर देंगे। और यहाँ देखो वी टू कितना है तो थ्री और मोलारिटी जीरो पॉइंट फाइव और वी टू थ्री डिवाइडेड बाई क्या हो जाएगा बताओ टू पॉइंट फाइव और प्लस थ्री, दोनों को ऐड कर देंगे डिवाइड में वी वन बटा वी टू। अब देखो मल्टीप्लाई करो तो टू पॉइंट फाइव इंटू वन कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव और प्लस थ्री फाइव जा फिफ्टीन तो पॉइंट हो जाएगा तो वन पॉइंट फाइव और डिवाइडेड बाई तीन और दो को ऐड कर देंगे तो पाँच पॉइंट पाँच। इसका मतलब है कि आप इसको जोड़ लीजिए तो कितना हो जाएगा ऊपर में फोर और नीचे में हो जाएगा फाइव पॉइंट फाइव, मतलब ये हो जाएगा जीरो पॉइंट एट के अप्रॉक्स में। तो हम लोग चेक कर लेते हैं क्योंकि इसका दो नियर एक्यूरेसी है तो थोड़ा सा हम लोग चेक कर लेंगे। पॉइंट हटा दीजिए, ऊपर में जीरो हो जाएगा, पाँच से कैंसिल करेंगे तो आठ और पाँच से ग्यारह, तो डिवाइड कर लो ग्यारह को ग्यारह से डिवाइड कर लो एट में, तो जीरो पॉइंट इलेवन सेवन जा, मतलब आंसर हम लोगों का आके तैयार है। वो कौन सा होगा, ये वाला। एक्यूरेसी अगर डिफरेंस होता था ना, यहाँ से हम आंसर लिख देते हैं, लेकिन यहाँ बहुत नज़दीक था। याद रखना जब भी, भी दो सॉल्यूशन हो, तीन सॉल्यूशन हो, उसे कोई बहस नहीं है। क्या करना, बढ़ते जाएगा ना तो लिखते जाना। जैसे तीन सॉल्यूशन रहता तो प्लस करके एम थ्री वी थ्री और डिवाइडेड बाई प्लस करके वी थ्री कर देते हैं। सिंपल है, समझ गए। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, कह रहा है कि how many grams of methyl alcohol should be added to prepare one hundred fifty millilitre solution. कह रहा है कि इथाइल अल्कोहल का कितना अमाउंट चाहिए जिससे मोलरिटी दो हो और उसका वॉल्यूम कितना एक सौ पचास हो। तो हमको अमाउंट ऑफ इथाइल अल्कोहल निकालना है। तो उसके लिए मोलारिटी का जो फॉर्मूला होगा, मोलारिटी का वो फॉर्मूला देखो, इसके लिए जो हम सॉल्यूशन करेंगे तो मोलारिटी बराबर क्या होता है, weight of solute is weight, देखो तो W बाई एम आ इंटू थाउजेंड बाई वी। तो यहाँ देखो हमको W निकालना है और मोलारिटी कितना दिया हुआ है टू। देखो मोलारिटी कितना दिया हुआ है टू, W बाई मोलिकुलर वेट निकाल लो इथाइल अल्कोहल का, इसका C H three O H, carbon का होता है बारह, चार हाइड्रोजन है तो चार, एक ऑक्सीजन है तो सोलह, तो बारह सोलह बीस कितना हो जाएगा बत्तीस, ठीक है ना, सोलह चार बीस और बारह बत्तीस, तो कितना थर्टी टू और मल्टीप्लाइड बाई थाउजेंड और इंटू वॉल्यूम कितना दिया हुआ है वन हंड्रेड फिफ्टी, वॉल्यूम कितना दिया हुआ है वन हंड्रेड फिफ्टी। देखो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा और ये सब आ जाएगा इधर मल्टीप्लाई में, तो W जो होगा वो क्या हो जाएगा, W is equal to thirty two into two into ये फिफ्टीन और डिवाइडेड थर्टी टू टू फिफ्टीन और डिवाइडेड बाई हंड्रेड, ठीक है। अब एक काम करो, पाँच से एक कैंसिल हो जाएगा तीन मरतबा में और पाँच से ही हो जाएगा बीस में, चार से ये कट जाएगा आठ मरतबा में और चार से ये कट जाएगा पाँच मरतबा में। अब देखो क्या हो गया, थ्री टू जा सिक्स और सिक्स एट जा forty eight upon five, forty eight upon five मतलब नौ पचे पैंतालीस, तो नाइन पॉइंट इसका आंसर ये हो जाएगा नाइन पॉइंट सिक्स, ठीक है ना, ये आंसर हो जाएगा। चलो एक एक इस तरह का बेसिक प्रॉब्लम है, बोर्ड में भी पूछता है, कंपटीशन में भी पूछता है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में है कि P A and P B are the vapour pressure, ये राउल्स लॉ का क्वेश्चन है।
ठीक है ना। देखना, P A and P B are the vapour pressure of the pure liquid component A and B respectively of an ideal binary liquid solution, जिसमें मोल फ्रैक्शन ए का दिया हुआ है, ठीक है ना। तब बोल रहा है कि टोटल प्रेशर निकालिए, ठीक है ना। तब कह रहा है क्या कि टोटल प्रेशर निकालिए, ठीक। तो हम लोग क्या जानते हैं टोटल प्रेशर के लिए, P S is equal to P S is equal to P A और प्लस पी बी, ठीक है। अब देखो तो राउल्स के according P A is equal to क्या होता है, तो यहाँ पर हम लोग यूज करेंगे पी ए एक्स ए और प्लस पी बी और एक्स बी, ठीक है ना। अब देखो राउल्स लॉ हम यहाँ बताते हैं, याद रख लेना। राउल्स लॉ बताए थे, राउल्स लॉ क्या बताए थे, राउल्स लॉ बताए थे कि पी ए जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा एक्स का, और यहाँ से क्या हो जाएगा P A is equal to P naught A X A. तो हम लोग क्या किए थे कि पी नॉट ए को रिप्रेजेंट किए थे प्योर से, लेकिन इस प्रॉब्लम में पी ए और पी बी को ही vapour pressure of pure liquid का टर्म्स दे रहा है, मतलब पी नॉट का वैल्यू दिया हुआ है, पार्शियल प्रेशर का नहीं दिया हुआ, ठीक। अब बाइनरी लिक्विड सॉल्यूशन के लिए क्या होता है बताओ, एक्स ए और प्लस एक्स बी यह कितने के बराबर हो जाता है, कितने के बराबर हो जाता है, वन के बराबर। मतलब जितने भी मोल्स है सबको अगर हम लोग मोल फ्रैक्शन है सबको जोड़ देंगे तो किसके बराबर आ जाएगा, वन के बराबर आ जाएगा, ठीक। यहाँ से अगर हम क्या करते हैं कि एक्स बी, एक्स बी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, वन माइनस एक्स ए। देखो एक्स बी ही क्यों निकाले हैं, क्योंकि इसमें मोल फ्रैक्शन जो है ना, मोल फ्रैक्शन वो सिर्फ और सिर्फ ए कंपोनेंट का दिया हुआ है, इसीलिए हम लोग उसका इस्तेमाल किए हैं। समझ में आया ना बात, तो याद रखना इसको। अब देखो, अब यहाँ से हम लोग क्या करेंगे कि ये वाला जो वैल्यू आया है इसको हम लोग इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, तो फाइनल जो है हमारे पास क्या हो जाएगा, P S is equal to P A X A और plus P B, P B, P B into one minus X A, समझ रहे हैं ना, वन माइनस एक्स ए। अब एक काम करो, इस दोनों का मल्टीप्लाई कर लो तो क्या हो जाएगा, पी ए एक्स ए और प्लस पी बी और माइनस पी बी एक्स ए, ठीक। एक काम करो, जो एक तरफ कर लो इसको, जैसे यहाँ भी एक्स ए एक्स ए दोनों कॉमन में चला जाएगा, समझ रहे ना। तो क्या करोगे, plus P A X A और minus P B X B, simple सा फॉर्मूला अब आ गया ना, पी बी और प्लस एक्स ए दोनों में है, समझ रहे ना, एक्स ए दोनों में है तो कॉमन ले लो, तो एक्स ए इंटू क्या हो जाएगा, पी ए और माइनस पी बी, समझ गए बात को। ये हो गया टोटल प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन, और यही हमारा आंसर होगा, मतलब option number X A P A minus P B, option number इसका हो जाएगा P B is equal to P B plus X A P A minus P B, ये हम लोगों का आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो उसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करते हैं, इसमें कह रहा है the following solution were prepared by the dissolving 10 gram of glucose in 250 millilitre और 10 ग्राम ऑफ यूरिया, मतलब सब में जो है वो वेट और वॉल्यूम सेम दिए हुआ है, ठीक है ना। तीसरे वाले केस में भी सेम दिया हुआ है, 10 ग्राम 10 ग्राम ऑफ सुक्रोज, ठीक है ना, सब में सेम दिया हुआ है। हम लोगों को पूछ रहा है कि डिक्रीजिंग ऑर्डर में ऑस्मोटिक प्रेशर बताइए, डिक्रीजिंग ऑर्डर में ऑस्मोटिक प्रेशर बताइए। तो देखो सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसको अगर हम लोग बनाएंगे तो जानते हैं, क्या जानते हैं कि पाई जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है कंसंट्रेशन का, ठीक है, pi directly proportional to concentration का। तो आप सी वन निकाल लीजिए, तो सी वन निकालिएगा तो कितना है 10 ग्राम ऑफ ग्लूकोज, तो 10 अब बाई ग्लूकोज का मोलिकुलर वेट कितना है, तो यहाँ देख लो सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स, तो मोलिकुलर वेट अगर निकालेंगे तो बारह छक बहत्तर और प्लस बारह और प्लस सोलह छक छियानवे, इस सबको ऐड करोगे ना तो वन एटी आ जाएगा। तो कितना हो गया टेन अपॉन वन एटी इंटू थाउजेंड बाई दो सौ पचास मिलीलीटर, तो कितना हो गया टू हंड्रेड फिफ्टी। तो ये सब कैंसिल हो जाएगा, ये चार मरतबे में जीरो से जीरो कैंसिल, मतलब ये कितना आया, इसको भी काट दो, दो बाई नाइन, मतलब टू अपॉन नाइन, ये हमारा सी वन है। सी टू भी निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, सी टू उसका भी वेट टेन है, तो टेन अपॉन उसमें जो मॉलिक्यूल्स है वो यूरिया है, तो कितना हो जाएगा, यूरिया का मोलर मास होता है सिक्सटी इंटू थाउजेंड बाई टू हंड्रेड फिफ्टी, तो ये इससे ये खत्म हो जाएगा। बताओ फोर टाइम्स में जीरो से जीरो खत्म, दो से दो मरतबे में, दो से दो मरतबे में, मतलब सी टू जो आया वो कितना आया टू बाई थ्री। उसी तरह से हम लोग सी थ्री निकाल लेंगे। सी थ्री में कौन सा दे रहा है, सुक्रोज दे रहा है, तो सुक्रोज और मतलब चीनी दोनों का केमिकल फार्मूला सेम होता है। सी थ्री बराबर टेन ग्राम टेन ग्राम डिवाइडेड बाई कितना, इसका थ्री फोर्टी टू होता है, three forty two into into thousand 342 इंटू थाउजेंड और डिवाइडेड बाय 250, ये भी चार मरतबा में कैंसिल हो जाएगा। और उसके बाद आप देख सकते हो पॉइंट जीरो हटाएंगे तो पॉइंट यहाँ आ जाएगा, दो से ये कट जाएगा दो मरतबा में, दो से कट जाएगा 17.1, मतलब टू बाई सेवनटीन पॉइंट वन। ठीक, अब देखो जिसका कंसंट्रेशन ज़्यादा उसका प्रेशर ज़्यादा, तो अगर हम प्रेशर का ऑर्डर लेते हैं तो सबसे ज़्यादा किसका हो गया, पी टू का, क्योंकि इसका कंसंट्रेशन सबसे ज़्यादा है। इसका कंसंट्रेशन कितना है, टू बाई थ्री। उसके बाद देखो टू बाई नाइन है तो सी वन, तो इसके लिए लेंगे पी वन, और उसके बाद सबसे कम किसका आ जाएगा, पी थ्री का आ जाएगा, मतलब P two P one P three, option number B इसका सही आंसर है। ठीक है ना। चलो उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलो देखते हैं अब अगला क्वेश्चन क्या है। हाँ, <clears throat> बॉइलिंग फ्रीजिंग पॉइंट का क्वेश्चन है। देखो कह रहा है कि a solution of sucrose, sucrose जिसका मोलिकुलर वेट दिया three fifty forty two has been prepared by the dissolving इतना ग्राम थाउजेंड ग्राम, मतलब समझ रहे हो, कह रहा है कि 68.5 ग्राम सुक्रोज को अगर, अगर हम लोग 1000 ग्राम में अगर डिजोल्व कर दे, मिक्स कर दे, तो उसमें जो सॉल्यूशन बनेगा उस सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट कितना होगा वही बताना है, जिसमें हम लोगों को दिया हुआ है कि के एफ जो यूज करना है वो 1.86 है। ठीक है, तो देखो डेल्टा, हाँ delta T F freezing point के लिए क्या होता है, delta T F is equal to K F into W one by M one Guna thousand by W two. ठीक है, thousand by W two, simple सी बात है। देखो डब्ल्यू टू इसमें हमको पहले निकालेंगे डेल्टा टी एफ, तो डेल्टा टी एफ निकालने के लिए के एफ बोल रहा है, तो के एफ कितना है 1.86, तो क्या हो जाएगा 1.86 गुना डब्ल्यू वन। ठीक है ना, क्या कह रहा है कि डब्ल्यू वन कितना, तो सिक्सटी एट पॉइंट, छोटे वाले मास को डब्ल्यू वन कहते हैं, तो क्या हो जाएगा 68.5 डिवाइडेड बाई मोलिकुलर वेट, तो निकालने का जरूरत है नहीं, डायरेक्ट दिया हुआ था, कितना हो जाएगा 342 आई इंटू थाउजेंड और डिवाइडेड बाई सोलवेंट का भी मास दिया हुआ 1000, आसान हो जाएगा सॉल्यूशन। देखो इससे ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, और यहाँ से हम लोग अगर सोल्व करेंगे तो डेल्टा टी एफ का वैल्यू आ जाएगा 1.86 इंटू 68.5 डिवाइडेड बाय 342। ठीक, अब देखो ये तो elevation depression of freezing point है, लेकिन हमको पूछ रहा है सॉल्यूशन का फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, तो क्या होता है delta T F is equal to Delta T F is equal to T naught minus T S, ठीक है ना। Delta T S is equal to T naught minus T S. एक बात याद रखना, freezing point, freezing point, freezing point of water जो होता है, वाटर वह कितना होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, ठीक है ना, जीरो डिग्री सेल्सियस होता है। अब देखो तो डेल्टा टी एफ और हमको निकालना है टी एस, तो यहाँ माइनस है तो क्या हो जाएगा देखो 1.86, तो 1.86 इंटू 68.5 डिवाइडेड बाई 342 और is equal to zero minus T S. यहाँ से आप टी एस निकाल लीजिएगा, जो आएगा वही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। जो भी आएगा आप सोल्व कीजिएगा, आ जाएगा, कोई ना कोई एक आंसर आ जाएगा, ठीक है। देखो इसके बाद हम लोग फिर नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, ठीक है ना। इस क्वेश्चन में कह रहा है कि a solute contain non volatile solute of molecular mass M two, which of the following can be used to the calculate the molecular mass of the solute in terms of the osmotic pressure. ठीक है, इसमें बोल रहा है क्वेश्चन में कि कोई नॉन वोलेटाइल सॉल्यूट है, उसका मोलिकुलर वेट को एम टू मान लिया हुआ है, ठीक है ना, उसका मोलिकुलर वेट को क्या मान लिया हुआ है, एम टू। और ऑप्शन देखने के बाद लग रहा है कि capital M two molecular weight है और स्मॉल जहां जहां भी एम टू है वो गिवन वेट है, तो हम लोग उसके अकॉर्डिंग बनाएंगे। देखो तो इस क्वेश्चन को अगर हम लोग बनाते हैं इस क्वेश्चन को, तो क्या हो जाएगा, सिंपल समझ लो कि हम लोग जानते हैं कि pi V is equal to क्या होता है, एन आर टी, और एन होता है मोल, तो वेट बाई मोलिकुलर वेट। ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग मोलिकुलर वेट को कैपिटल एम से रिप्रेजेंट किया है और वेट को स्मॉल एम से, तो क्या हो जाएगा, a small M two by capital M two. अब इसको ले जाके इसमें पुट कर दो तो pi V is equal to कितना हो जाएगा, small M two by capital M two into R T, ठीक है। हम एम टू को इधर लेंगे तो गुना हो जाएगा और पाई भी को उधर भेज दो तो M two is equal to क्या हो जाएगा, small M two divided by V, divided by V और into R T by pi, ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसको कहेंगे molecular weight, molecular weight of non volatile solute, molecular weight of non volatile solute. इसका मतलब देख लो तो एम टू बटा V R T by pi, B number जो होगा वो हमारा आंसर होगा, ठीक है। देख लो उसके बाद कुछ और क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन है 5% solution of cane sugar, molecular weight दे दिया हुआ है, आइसोटोनिक है। आइसोटोनिक का मतलब समझ रहे हैं ना, आइसोटोनिक वैसे सॉल्यूशन को कहते हैं कि जब दो सॉल्यूशन को हम लोग कंपेयर करेंगे, दो सॉल्यूशन को कंपेयर करेंगे ना, तो वहां पर टेम्परेचर भी सेम होगा, ठीक है ना, टेम्परेचर भी सेम होगा, ऑस्मोटिक प्रेशर भी सेम होगा, कंसंट्रेशन भी सेम होगा। सिर्फ और सिर्फ होता क्या है कि सोल्यूट पार्टिकल्स अलग अलग होगा, ठीक। जैसे इसमें देखो, एक करा 5% solution of cane sugar, molecular weight इतना, isotonic with the 1% solution of a substance X, the molecular weight of X is, ठीक। हम लोग क्या करेंगे कि for isotonic, for isotonic solution, isotonic solution में पाई वन इज इक्वल टू होता है पाई टू, इसका मतलब कंसंट्रेशन जो होगा वो भी बराबर होगा। तो इसका मतलब हम लोग क्या करेंगे, मोल्स को भी जानते हैं बराबर होगा, तो N one is equal to N two, मतलब फॉर्मूला जो होगा वो क्या आ जाएगा, W one by M one is equal to W two by M two, ठीक। मान लो यहाँ पर कि डब्ल्यू टू जो है वह यह है मोलिकुलर वेट ऑफ एक्स, ठीक। अब आप वैल्यू को पुट कीजिए, डब्ल्यू वन दिया हुआ है 5% तो 5 ग्राम, अब भाई उसका मोलिकुलर वेट दिया हुआ है 342 इज इक्वल टू 1 और डिवाइडेड बाय उसका मोलिकुलर वेट को हम लोग मान लिए हैं एक्स, तो एक्स का वैल्यू जो होगा x is equal to 342 by 5, पाँच छः तीस, पाँच आठ चालीस, मतलब अड़सठ पॉइंट समथिंग, तो 68 वाला हम लोगों का आंसर हो जाएगा, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था, क्या करना, ऑस्मोटिक जब भी, भी बोले ना तो आपस में दोनों कंपोनेंट्स का दोनों, दोनों अलग अलग डिफरेंट सब्सटेंस का मूल को हम लोग इक्वेट कर लेते हैं। उसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कर रहा है, the van't Hoff factor I for the dilute aqueous solution of of the strong electrolyte barium hydroxide. बहुत आसान क्वेश्चन है। सबसे पहले देखो कि बेरियम, बेरियम हाइड्रोक्साइड है, बेरियम, बेरियम हाइड्रोक्साइड है, ठीक है ना। तो बेरियम हाइड्रोक्साइड का केमिकल फॉर्मूला क्या हो जाएगा, बी ए और ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है। तो क्या होता है, ये बाइनरी कंपोनेंट है, तो आप इसको बनाओगे ना तो कुछ नहीं करना है। जब भी वांट ऑफ फैक्टर आई पूछे बहुत आसान रहता है। क्या करेंगे हम लोग, बी ए और ओ एच का होल ट्वाइस को हम लोग डिसोसिएट कर लेंगे तो क्या हो जाएगा, बी ए पर टू पॉजिटिव चार्ज, तो B A two positive charge और plus two O H minus. यहाँ अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के बात नहीं किया जा रहा है ना, तो मतलब समझ जाना डिग्री ऑफ डिसोसिएशन जो होता है वो हंड्रेड परसेंट है। तो सिंपल लॉजिक से समझ लेना कि यहाँ पर वांट हॉफ फैक्टर आई जो होगा, van't Hoff factor, van't Hoff factor I, I यह हो जाएगा, जिसे हम लोग जानते हैं फॉर्मूला में, ये एबनॉर्मल मोलिकुलर वेट में पढ़ाए थे, तो होता है एक्स और प्लस वाई। एक्स जो होगा, एक्स जो होगा कोफिशिएंट ऑफ कैटायन और वाई जो होगा कोफिशिएंट ऑफ एनायन, तो कितना हो जाएगा I is equal to one plus two, that is I is equal to three, मतलब ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। इसके बाद हम लोग देख लेते हैं, ठीक है, which of the following salts has the same value, वही क्वेश्चन है जो अभी हम लोग किए हैं, van't Hoff factor I so that the K three F E C N का होल सिक्स, मतलब वह मॉलिक्यूल्स सेलेक्ट करो जिसमें वांट हॉफ फैक्टर जितना इस कंपाउंड का होगा पोटेशियम हेक्सा साइनोफेरेट थ्री का, उतना ही इसमें से किसका होगा। तो सबसे पहला काम हम लोग जो करेंगे वो यह है कि इसका हम लोग क्या करेंगे कि वांट हॉफ फैक्टर आई डिफाइन कर लेंगे। तो देखो वही तरीका है, F E K three F E C N का होल सिक्स, ये टूटेगा तो क्या हो जाएगा थ्री के प्लस और plus F E C N का होल सिक्स प्लस वन। तो यहाँ से अगर हम आई का वैल्यू यूज करते हैं तो फॉर्मूला होता है एक्स प्लस वाई, एक्स हम लोग इसको कहते हैं, वाई यहाँ है, तो कितना हो गया थ्री प्लस वन मतलब फोर। अब जिस ऑप्शंस में वांट हॉफ फैक्टर हमारा चार आ जाएगा वही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो वन बाई वन हम लोग चेक कर लेते हैं। जैसे ऑप्शन ए है N A two S O four, क्या है N A two S O four, ठीक है, इसको डिसोसिएट करेंगे क्या हो जाएगा टू एन ए प्लस आ plus S O four two minus, यहाँ आई का वैल्यू निकालेंगे तो क्या हो जाएगा two plus one that is I is equal to three. तो मेरा ऑप्शन ए नहीं हो सकता है। अब चेक कर लो ऑप्शन बी का, ऑप्शन बी चेक करोगे तो क्या है ए एल और N O three, A L A L N O three का होल थ्राइस, एन ओ थ्री का होल थ्राइस, ठीक है ना। इसको हम लोग अगर डिसोसिएट करके देखते हैं तो क्या हो जाएगा ए एल थ्री प्लस और यहाँ थ्री है तो हो जाएगा three N O three minus. यहाँ अगर आई निकालेंगे तो क्या हो जाएगा एक्स का वैल्यू वन और प्लस वाई का वैल्यू कितना है थ्री है, तो तीन एक चार, ठीक है। तो देखो जो हमारा कॉन्सेप्ट था उसमें चार और यहाँ भी कितना है चार है। सिंपल सा ऐसा क्वेश्चन बनाओगे ना तो क्या करना बहुत आसान है, अगर पूछ दे तो समझो कि मजा आ जाएगा, ठीक। तो देखो, तो क्वेश्चन में बोल रहा है कि इसका जो वांट हॉफ फैक्टर होगा वो किसके बराबर होगा, तो हम लोग क्या किए, इसका वांट हॉफ फैक्टर निकाले तो चार आया। उसके बाद ऑप्शंस को चेक कर लेंगे कि किस में वांट हॉफ फैक्टर इस कंपाउंड के बराबर आ रहा है, तो किस में आ रहा है, ए एल एन ओ थ्री का मतलब एल्यूमिनियम नाइट्रेट में आ रहा है। अब एल्यूमिनियम नाइट्रेट में चार आ गया, आगे चेक करने का जरूरत नहीं है, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप लोग सब आदमी इस चैप्टर सॉल्यूशन का न्यूमेरिकल बनाइएगा, जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो प्रैक्टिस करके बना सकते हैं, जितना मैक्सिमम क्वेश्चन बनाइए उतना बेहतर रहेगा। मिनिमम सत्तर अस्सी क्वेश्चन एक चैप्टर में हम लोगों को प्रैक्टिस करना है, जिससे नीट और JEE में हम लोगों को बेनिफिट होने वाला है। बोर्ड में भी सॉल्यूशन चैप्टर से सवाल आता है, ठीक है। Okay, thank you for the watching.